दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए दोस्तो नूट्बुक पढ़ाईगे क्षेत्र में सबसे अधिक मेहत्वपून वस्तु है इसके बिना पढ़ाई लिखाई किया जाना संभव नहीं है विभिन विशयों की आवश्यक्ताओं के अनुसार विभिन तरह के कौपी का निर्मान किया जाता है जो की बाजार में अलग-अलग कीमतों पर बेची जाती हैं ये नूट्पुक अलग-अलग ब्रांट और क्वालिटी के साथ मौजूद होते हैं जिन्हें इनकी क्वालिटी के साथ विभिन कीमतों पर बेची जाती है दोस्तों आप भी बहुत कम पैसे में नूट्पुक बनाने का व्यापार शुरू कर सकते हैं और धीरे-धीरे क्लास्मेट की तरह अपना एक ब्रांट बनाकर इन्हें बेच कर खूब लाब कमा सकते हैं आज इस वीडियो में हम आपको नूट्पुक बनाने के बिजनस के बारे में पूरी जानकारी देंगे दोस्तों नूट्पुक बनाने के बिजनस के लिए सबसे पहले आपको जगह की आवश्यक्ता होगी अगर आपके घर में जगे है तो आप ये बिजनस घर से भी शुरू कर सकते हैं इसके बाद आपको नोटबुक बनाने के लिए मशीनरी लेनी होगी दोस्तो नोटबुक बनाने के लिए तीन मशीनों की जरूरत पड़ती है जिसमें पहली होती है pin-up मशीन दूसरी चाहिए Squire Machine और तीसरी जो मशीन चाहिए वो होती है Cutting Machine ये मशीने 4 किलो वाट बिजली लेती है और इसे घरेलू बिजली से भी चलाया जा सकता है इन मशीनों की कुल कीमत 5 लाख से लेकर 6 लाख के बीच में होती है इन मशीनों से 15 से लेकर 20 मिनिट के अंदर 6 से लेकर 8 कापियां बन के तैयार हो जाती है सबसे कम प्राइस में मशीन खरीदने का अड्रेस आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नोटबुक्स बनाने की प्रक्रिया बहुत ही सरल है यदि एक बार इसकी मशीनरी समझ ली जाए तो बहुत आसानी से नोटबुक बनाए जा सकते हैं सबसे पहले शीट को जो की कॉपी के लिए कवर का काम करता है उसे अच्छे से इस तरह मोड़े की वह कॉपी के अनुसार कवर के आकार में आ जाए इसके बाद इसमें जितने पन्ने की कॉपी बनानी हो उतने कागस को भी मोड़ कर उसके अंदर डाल दें इसके बाद पिनिंग की प्रक्रिया शुरू होती है इस प्रक्रिया में इन कवर और उसके अंदर डाले गए दिस्ता कागस को पिंग करना होता है इसके लिए फोल्ट किये गए दिस्ता को पिनिंग मशीन की सहायता से पिंग करना होता है इसके बाद इसे H-Squire Machine पर ले जाकर इसकी फिनिशग करनी होती है फिनिशग यानी कवर से बाहर निकले अतिरिक पन्ने आदी की छटाई वगेरा फिनिशग के बाद नोट बुक पूरी तरह स्क्वाय में हो जाती है H-Squire Machine में पहले इसके पिनिशग का स्थान अच्छे आकार में आ जाता है इसके बाद इसकी कटींट की बारी आती है पहले बने हुए कॉपी को सामने से काटे और इसके बाद आवश्यक्ता हो तो बीच से काट के दो भागों में बांट दे पिनिंट की ये गएक शेत्र के अलावा सामने के तीनों भागों को काटना होता है इस तरह कुछ ही समय में नूट्पुक बन के बिकने के लिए तैयार हो जाता है कॉपी बन के तैयार हो जाने पर इसे आवश्यक्ता अनुसार पैक करना पड़ता है यदि पैकिंग की बात की जाए तो इसे वोलसेल अथवा रिटेल के रूप में पैक किया जा सकता है होलसेल में पैक करने के लिए बड़े पैकेट्स बनाए जा सकते हैं यदि रिटेल में अपना ब्रांट सीधे सीधे उतारना चाहते हैं तो इसके लिए प्रती पैकेच 6 कॉपी का पैक बनाएं और विभिन स्टेशनरी दुकानों पर पहुंचाएं। कॉपी बनाने में कुल खर्च की बात करें तो इस बिजनस को शुरू करने में कुल खर्च 5 से लेकर 7 लाख रूपे का आता है। इस पैसे में आप ये मशीन भी खरीच सकते हैं और साथ ही रौ मटीरियल भी पा सकते हैं। इसके अलावा एलेक्रिसिटी वाइरिंग वगेरह भी इसी पैसे में हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह आप 2 या 3 मजदूरों के साथ 7 लाख रूपए की लागत के साथ इस व्यापार की शुरुआत बढ़ी आसानी से करके अपना नोटबुक ब्रैंड बाजार में उतार सकते हैं और मुनाफ़ा कमा सकते हैं। अब कमाई की बात करें तो एक किलो पेपर में लगभग 6 से लेकर 7 नोटबुक बनाई जा सकती है। लदी इसे रिटेल में बेजे तो 15 रूपए प्रती पीस बिखता है। एक नोटबुक बनाने में कुल लागत 11 रूपए की पड़ती है। होलसेल में इस तरह की नोटबुक की कीमत 12 से लेकर 13 रूपए की होती है। इस तरह से होलसेल में प्रती एक नोटबुक में 2 से लेकर 5 रूपए का लाब कमाया जा सकता है।